दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि अपने Gmail ID का password कैसे change करें अगर आपको Gmail ID का password change करना है तो उससे पहले आपको अपना पुराना वाला password याद होना चाहिए Gmail ID को बनाते समय जो भी password डाले हैं उस password को याद होना चाहिए यानि की आपका पुराना वाला password याद होना चाहिए अगर आपको पुराना वाला password याद नहीं है तो उपर आई बटर पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कैसे अपने email ID का password पता करें इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि कैसे email ID का password पता करते हैं अपने email ID का password चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने email एप को open कर लेना होगा आपको ढूंड लेना होगा कि कहां पर हमारा email एप उसे ढूंड कर ओपन करना होगा ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस हैगा तो जैसे email एप उपन होगा तो यहां पर देखेंगे थ्री लाइन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके समने ऐसा इंटरफेस आएगा आपको इसी उपर करना है उपर करने के बाद यहां पर दिखेंगे setting का option दिख रहा है तो setting पर click करना जैसे setting पर click करेंगे तो आपके mobile में जितने Gmail ID रहेंगे सब यहां पर show हो जाएंगे अगर आपके mobile में एक Gmail ID है तो एक Gmail ID दिखेगा नहीं तो आप एक से ज्यादा अगर दो तीन रखे हैं तो दो तीन दिखेगा तो आपको जिस वाले email ID का password चेंज करना है सिंपली आपको उस वाले email ID को सेलेक्ट कर लेना है यानि कि उस पर click कर देना है उस पर click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और उपर वह Gmail ID को दिखाए देगा कि किस Gmail ID का आप password चेंज करना चाहते हैं पासवर्ट चेंज करने के लिए सिंपली आप देखेंगे आप लिखा manage your Google एकाउंट आपको इस पर click कर देना है जैसे इस पर click करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज आएगा यहां पर इसको आपको left की तरफ स्क्रोल का है जैसे आप इसे left की तरफ ले जाएंगे तो यहां पर देखेंगे security का option आपको देखने को मिल जागा तो simply आपको security पर click कर देना है जैसे आप security पर click करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज और अभी से ऊपर की और ले जाना है पर देखेंगे लिका है sign in to Google इसके नीचे आपको password का option देखने को मिल जाएगा इस पर click कर देना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो यह थोड़ टाइम लगेगा खुलने में खुलने के बाद ऐसा interface आएगा अब यहाँ पर आपको अपना पुराना वाला password डालना है जो password आप इस email id को बनाते समय डाले थे तो चलिए हम अपना password डाल लेते हैं password डालने के बाद चाहें तो आप यहाँ पर show पर click करके देख सकते हैं अगर आपके हिसाब से password साहिए तो next पर click करिए जैसे ही आप next पर click करेंगे तो यहाँ पर कुछ processing चलेगा processing चलने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा अब यहाँ पर आपको new password डालना है जो password आप डाल बनाना चाहते हैं अपने email id का तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है पुराना वाला password नहीं डालना है जो अभी डाल के यहाँ पर आएं उससे कुछ अलग डालना है डालन अपना password डाल देते हैं दोनों box में same password डालने के बाद इसका symbol दिख रहा है इस पर आप क्लिक करके अपना password देख लिजीए password देखने के बाद फिर आपको नीची वाला password देख रहेना है अगर दोनों password सही है तो आपको change password पर click कर देना है जैसे ही आप change password पर click करेंगे तो यहां पर password change हो जाएगा जैसे ही password change होता है तो आपके mobile पर तुरंथ ही mail आ जाएगा आपका इस email id का password change हो गया है और आपको यहां उपर की साड़ में देखने को मिल जाएगा password change successfully अब आपको सिंपली बैकाना अब आपके इमेल आडी का पासवर्ट चेंज हो गया बट उसे एक बात का ध्यान दे आप जब भी अपने इमेल आडी को किसी फोन में लोग इन करिएगा तो आप पुराना वाला पासवर्ट से अब नहीं लोग इन कर पाएंगे क्योंकि आपने अप आपको सिंपली बार तेक केर इस्टे से